कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, दिशाशूल कब है, राहु काल कब है, चंद्रमा किस राशि पर रहेगा, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, सारी बातें आपको विस्तार से बताएंगे। इसके बाद बात करेंगे कि आज का महामंत्र क्या है, महामंत्र का जप आप कैसे करेंगे और जप करने से आपको क्या लाभ होगा। इसके बाद बात करेंगे बारह राशियों के भी बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं, कौन खेल के क्षेत्र में जाएगा, कौन वैज्ञानिक बनेगा, कौन चिकित्सा के क्षेत्र में जाएगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन कहानी लिखेगा, कौन साहित्यकार होगा, कौन ग्रंथकार होगा, किसके घर में किलकारी गूंजेगी, किसके घर में सहनाई बजेगी, कौन विदेश जाएगा, आयात निर्यात से किसको धन लाभ मिलेगा, कौन भारतीय प्रशासनिक सेवा में जाएगा, किस अंक के प्रयोग करने से भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको बड़ी सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतनी, उपाय क्या करना है। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी दूंगा और आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 17 सितंबर 2024, दिन है मंगलवार, तिथि है चतुर्दशी, शतभिषा नक्षत्र है, सूर्योदय हो चुका है सवेरे छः बज के ग्यारह मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को छः बज के उन्नीस मिनट पर, वणिज करण है और चंद्रमा रहेगा कुंभ राशि में। और आज शुभ मुहूर्त है सुबह ग्यारह बज के इक्यावन मिनट से लेकर के दोपहर बारह बज के उनतालीस मिनट तक रहेगा। और राहु काल है दोपहर तीन बज के सत्रह मिनट से लेकर के चार बज के अड़तालीस मिनट सायंकाल तक रहेगा। उत्तर दिशा का दिशाशूल है। आज आपको ध्यान रखना है कि आपका चंद्रमा कुंभ राशि में। कुंभ राशि वाले जातकों के लिए शनि की साढ़े साती चल रही, तो अपनी यात्रा को सावधानी से करें, तेज गति की गाड़ी न चलावें। और देखा जाता है यह आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा, नए तरह के कार्य मिलेंगे, सफलता मिलने की संभावना बन रही है। राहु काल में कोई कार्य न करें। दूसरी बात का ध्यान रखना है कि अगर आप यात्रा करना चाहते हैं, यात्रा परिहार्य है और छोटी दूरी के, तो दही गुड़ खा करके यात्रा करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम नमो भगवते आंजनेयाय महाबलाय स्वाहा। यह महामंत्र जो है परम राम भक्त श्री हनुमान जी का है। अगर आप इस महामंत्र का जप करते हैं तो आपका मंगल ग्रह स्ट्रांग होगा। मंगल ग्रह के स्ट्रांग होने से आपको सरकारी नौकरी, उच्च पद की प्राप्ति होगी, धन की स्थिति अच्छी होगी, सेहत अच्छा रहेगा, कई महत्वपूर्ण कार्य संपन्न होंगे। तो इस महामंत्र का जप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। अगर आपकी कुंडली में मंगल ग्रह खराब है, इसको जप करते तो मंगल ग्रह आपका अच्छा होगा और आप कोई भी कार्य करते हैं तो आपके लिए बेहतरीन होगा। इसको क्या करें कि लाल चंदन के माला से कम से कम एक माला, तीन माला प्रत्येक मंगलवार के दिन इस मंत्र का जप करते हैं तो आपके रोग शत्रु परास्त होंगे, सफलता मिलेगी, षड्यंत्रकारी विफल होंगे।